लोगों को समझना चाहिए कि बहिंकुमारी मायोती इस देश में अपनी ताकत बनाना चाहती है कब तक दूसरों से अपना हिस्ता मांगते रहेंगे आप अपनी ताकत बनाकर इस देश में रूल कर सकते हैं अपनी ताकत बनाकर आप अपने अधिकारों को सरक्षित कर सकते हैं की उसमें तो बस्पा साथ करी निजर नहीं आ रही है है विए भाज़पा को अगर कोई हा सकता है तो बस्पा और भॉझन समाज के लोग ही खरा फिकते हैं और कोई नहीं रखता बोर्ट किसकी जा ONE इस देश के अंदर भॉझन समाज की समझधर हैं हम δूसरे को हराने के लिए तीसरे को जिता दें यह कहा कि समझदार ही हे हमारा हीख अपना घर यह लआश्टे लेबल की पाड़ी बहुजबूत त हम अपके चैनल मादनय सेथ देश के बहुजबूत को आना चाहता हूं कि आप अपनी पाल्टी को क्यों नहीं बचाना चाहते अपनी पाल्टी को मजबूत क्यों नहीं करना चाहते अप दूसरों के पास जाकर आप क्यों भीक मांगना चाहते हैं आप क्यों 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 शीटों के लड़ाई लड़ना चाहते हैं आप अपनी सरका सुक्षित रखा जाएगा नहीं तो सविधान बदनने की हमारी समाज को सोचना जाएगी कि हमारे सिवाय लोग है और कम जो पास बोट बचा इना देखो आपके कहने से कुछ चोड़ी चलेगा इस देश में बोट किसके पास है बोट बचा नहीं है अगर बोट नहीं होता तो हम देश में तीसरे नंबर की पालिटी कैसे होते होते बताई नहीं है इसलिए हम आपको बदाना चाहते हैं हम तीसरे नंबर की बड़ी पार्टी है बहुचन समाज पार्टी उसको इगनोर यह जानबूज कर मान सकता है कि अभूचन समाज पार्टी भूचन समाज पालिटी ठतम हो गई हुग्यें कर लोगों को तयार कर रहे हैं कि अपनी पावर बनाईए अपने घर को मजबूत कीजिए दूसरों में घर में जाकर आप कभी भी ताकत बन नहीं बन सकते हैं दूसरे के घर कि वहिजन समाज समाज की ताकत को कम जोर करना चाहते हैं यह सब पर भारी हैं उन्होंने निन्ड लिया कि हम अपनी ताकत बनाने का काम करेंगे हम कैसे भीक मांगने चले जाएं किसी से वोट हमारी ज़्यादा है राज हमारा होना चाहिए और हम उन्हेंसे मागे कि हमको सीट दे ती है और यह इंद उन्हांछ ऊघת дор में देख लिमार्ट को नहीं है डरती हैं सब लोग बहुजन समाज पालिटी से लोग इसलिए डरते हैं कि अगर बहुजन समाज पालिटी देश के अंदर आ गई तो वह 2007-2012 में जो उत्तरप्रदेश में सासन किया था वह पूरत देश में सासन करेगी जीरो बैलेंस पर बच्चों के एडविशन होगा जो आज पढ़ाई हो रही है वह लाको करोन रूपया देखा जो पढ़ाई होती है वह जीरो बैलेंस पर होगा जो आ生कर है हमारे बच्चे में अब निकाला जा रहा हैं ऐसे बच्चों के साथ सुशन नहीं होगा नोगों को नियाय मिलेगा सव्तंता की बात की जाएगी पुरा जीवन लगा दिया उस घर को बनाने के लिए अगर एक बार मजबूत हो गया तो जो सोशन हो रहा है अज आप देख रहे हैं यह किसी बहुत बेटी पर कभी सोशन नहीं होगा यह सोशन इसलिए हो रहा है क्योंकि तुम्हारी को राजनितिक पावर नहीं बनाई आप आप बहकावे में आ जाते हैं आप दूस्परचार में आ जाते हैं और आप दूसरे लोगों की बात करने करते हैं कि बहुचन समाज पावर में आ गए यह सरकार हमारे अकोर्डिंग चलेगी इस देश में किसी व्यक्ति की कोई भी मजाल नहीं की जो सवीधान बदलने की ब पता दिल्ली में को अगर्यों को समझना चाहिए राजनिती में यह जो लोग है ये मुह देखकर बात करने का काम करते हैं इनकी करनी और कत्री में अंतर है मगर बहुजन समाज पार्टी जो कहती है वो करने का काम करती है बहुजन समाज पार्टी इस देश में सविधान को बचाना चाहती है और जिए दिन इस देश में सवीधान लागू हो गया, उजदिन इस देश में सारा कुछ सही हो जाएगा, किसी पर कोई छोचन नहीं होगा. डॉक्टर रितु सिंग धरने पर बैटी हुई है, डॉक्टर सवीता रॉयक की वर्खास्तगी की मांग है, उनके उपर बहुत से संगीन आरोफ है, ऐसी एस्टी एक्ट की भी धारा है, उनके खिलाफ है, आम तोर पे बस्पा जो है ऐसे धरने परदश में नदर नहीं आती है सर आज आप आए हैं, क्या कारण है और क्या आपका रूपरे खर रहेगी कोई? परिवर्तन की लड़ाई है, एक आंदोलन है, परिटी तो ही राजनेतिक परिटी के साथ साथ जो मांडवा काशी राम साव ने 14 अपरल 1984 को परिटी बनाने के बाद में एक नारा दिया कि सामाजिक परिवर्तन आर्थिक मुक्ति की बात करी जाएगी, तो वह हम कर रहे हैं, लगातार काम कर रहे हैं, आवाज उठाते हैं, और आवाज जब तक उठाते रहेंगे, जब तक इस देश सोशन खतम नहीं हो जाएगा, यहां के जो पुलिस कर्मी है, वो अमिस सहां के अंडर में आते हैं, जितनी भी पुलिस है, अगर किसी व्यक्ति, अगर कोई बनाने का काम किया, उस आधार पर प्रावपेसर रीतु सिंग को सस्पेंड करने का काम किया, अभी कोट में उनके खलाफ F.I.R. है, चार सीटीड हो गई है, वो स्टीड प्रिवेंस एट्टो सीटीड एक्ट की धारा लगी हुई है, वो धारा ऐसी हैं कि उसमें गरपतारी होनी चाहिए, जब तक उनकी गरपतारी नहीं होगी, कैसे पता लगेगा कि यह जो लिश्ट प्रिपेर करिये, किसने प्रिपेर करिये, कौन लोग है, किसकी हेड राइटिंग है, मगर जो पुलिस है, दिल्ली जो पुलिस है, उनको चार सीटीड करती है, विदाउट यह दोहरा जो मापदंड है, यह इस देश में नहीं चलना चाहिए, डॉक्टर डीतू सिंग एक दलिस समाज से विलोम करती है, इस महिला है, इसलिए उनको शोषन हो रहा है, अगर कोई और समाज की वक्ती होती है, महिला होती तो उनको इस शोषन नहीं होता, इनके जो मान सकता है, डॉक्टर सवीता राय की, यह मनुवादी मान सकता है, यह ब्रहमनवादी मान सकता है, यह लोग हमेशा से ब्रहमनवादी जो चीज़ें उनको आगे बढ़ाने का काम करते हैं, और इनके किताबों में लिखा हुआ है कि महिला नहीं पढ़ सकती है, हमारे बच्चे पढ़ लिक कर आगेर आ रहे हैं आई एस पीसी है डॉक्टर इंजीनियर फॉफेटर जज्ज वकील बन रहे हैं तो यह रोकना चाहते हैं आज भी लोगों का अंगूठा काटा जा रहा है यह नौकली चील रहे हैं यह नंबर काटने का काम करें जो सरासर गलत है इसलिए यह पालिटी प्यारोप लगा रही है कि इंडिया के साथ ना जाकिए बीजेपी को फायता पहुंचा रहे हैं आप दालू यादब कह रहे हैं कि बुलाया ही नहीं मायावती जी को सर्द यादब कहरें पहले भासपास संबंद तोड़े हम क्या फुटवोल हैं दस साल कांग्रे बेहन कुमारी मायावती ने क्लियर कट कह दिया है कि हम अपनी ताकत बनाएंगे इस देश में बहुजन समाज 85 परसेंट बहुजन समाज है और बोट हमारी है राज उनका चल रहा है जो मानवार काशिराम साब का नारा था बोट हमारा राज तुमारा नहीं चलेगा नहीं नारे पर बेहन कुमारी मायावती देश के अंदर राजनीती कर रही है और हम ताकत में आएंगे और 2024 के चुनाम में बहुजन समाज पालिटी नई क्रांती और एक नई ताकत बनाने का काम कर रही है लोगों को समझना चाहिए